Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में और फ्रेंड्स कैसे आप इसमें आवेदन कर पाएंगे इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन आपके इनवाइट की गई है NBEMS द्वारा, उसकी डिटेल्स आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर भी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, साथ में आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं और डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई ऑनलाइन कर पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ऑल इंडिया वैकेंसी है, रेगुलर वैकेंसी है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। बात करते हैं फ्रेंड्स इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की, तो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि एडवर्टाइजमेंट नंबर 21005/recruitment/2020 है और ये आपका 1/6/2021 को जारी किया गया है। National board of examination in medical science means आयुर्विज्ञान में राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड। यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, जो भी क्रूशियल डेट है आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस की वो आपके 14/8/2021 मतलब इस फॉर्म के लास्ट डेट पर आपका काउंट किया जाएगा। ओपनिंग डेट है इस ऑनलाइन फॉर्म को फिल करने की 15/7/2021 सुबह 9 बजे आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट 14/8/2021 है और date of CBT exam means computer based test जो एग्जाम आपका होगा वो 20/9/2021 को होने वाला है। अब एग्जाम सेंटर यहाँ पर नहीं बताए हैं तो एग्जाम सेंटर्स की जो लिस्ट है वो आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे तभी आपको प्रोवाइड होगी। हो सकता है फॉर्म में भी आपको ये पूछा जाए, बाकी अभी यहाँ पर नोटिफिकेशन में आपको आपके एग्जाम सेंटर देखने को नहीं मिलेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर डिटेल ऑफ वैकेंसीज है जिसमें आपको बताया गया है सबसे पहले सीनियर असिस्टेंट की वैकेंसी, जिसमें आपका जो पे मैट्रिक्स लेवल है वो लेवल 7 का रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट आपकी यहाँ पर ओवरऑल रहेंगी 8। आपकी जो एज है वो 27 साल से कम होनी चाहिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में डिग्री पास आउट होना ज़रूरी है और ये सब इसके लास्ट डेट पर काउंट किया जाएगा, मतलब इस फॉर्म को फिल करने के लास्ट डेट पर आपका जो ये एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। इसके बाद है जूनियर असिस्टेंट, जिसमें लेवल 2 का आपका पे मैट्रिक्स रहेगा। यहाँ पर जो फ्रेंड्स जो वैकेंसीज है, नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपकी रहेंगी 30। इसमें फ्रेंड्स एज क्राइटेरिया सेम 27 साल से नीचे होना चाहिए। 12वीं क्लास पास आउट होना आपका ज़रूरी है। साथ में प्रोफेंसी आपकी कंप्यूटर में बेसिक सॉफ्टवेयर पैकेज में आपके पास होनी चाहिए। इसके बाद नीचे एक वैकेंसी है जो कि है जूनियर अकाउंटेंट। इसमें फ्रेंड्स लेवल 4 का पे मैट्रिक्स रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट आपकी यहाँ पर 4 रहेंगी। बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, पर यहाँ पर मैथ या स्टैटिक्स में या फिर डिग्री आपके पास होनी चाहिए कॉमर्स में, तो ही आप एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए।
एज क्राइटेरिया यहाँ पर भी 27 साल से कम आपका होना चाहिए। अब यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये फ्रेंड सीनियर असिस्टेंट जिसमें डिग्री मांगी है, जूनियर असिस्टेंट जिसमें बारहवीं पास मांगा है, और आपका जूनियर अकाउंटेंट जिसमें डिग्री मांगी है, पर यहाँ पर जो डिग्री है वो मैथ, स्टैटिक्स या फिर कॉमर्स में आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस यहाँ पर मिल जाएगी, और अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं, आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए, क्योंकि ये आपकी डिजायबल है, आपकी ये एसेंशियल नहीं है। तो एसेंशियल आपकी मैंडेटरी होती है, डिजायबल ज़रूरी नहीं है आपके पास हो, नहीं भी है तो भी आप एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो रिजर्वेशन है S C, S T, O B C, E W S का, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा यहाँ पर आपको एप्लीकेबल रहेगा। आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए जब भी आप इसे अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको दिया गया है कैटेगरी वाइज आपकी पोस्ट डिटेल, जैसे सीनियर असिस्टेंट की जो टोटल वैकेंसीज हैं वो आठ है, जनरल की तीन, एससी की एक और ओबीसी की चार वैकेंसी है, एसटी की वैकेंसी नहीं है। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं तो आप जनरल में अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर अकाउंटेंट की बात करें तो दो वैकेंसी जनरल के लिए है, एससी के लिए एक है और ओबीसी के लिए भी यहाँ पर एक वैकेंसी है, एसटी के लिए यहाँ पर वैकेंसी नहीं रहेगी। जूनियर असिस्टेंट में क्योंकि तीस वैकेंसीज है इसलिए जनरल की पाँच, एससी की छः, आपके एसटी की तीन और, और ओबीसी की सोलह वैकेंसीज यहाँ पर रहेंगी। तो यहाँ पर आप अपनी कैटेगरी में अप्लाई कर पाएंगे। एसेंशियल क्वालिफिकेशन हम बात कर चुके हैं और ये ध्यान रखिएगा closing date of submission of online application form तक आपकी ये कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आपकी ये कंप्लीट नहीं होती गिवन कट ऑफ डेट तक तो फ्रेंड्स आप इसमें एप्लीकेबल नहीं होंगे अप्लाई करने के लिए। एज लिमिट जो अपर एज है वो सभी पोस्ट के लिए 27 इयर्स रहेगी। मिनिमम जो एज है वो कम से कम 18 साल आपकी होनी चाहिए, मतलब आपका जो एज क्राइटेरिया है वो 18 से 27 साल के बीच होना चाहिए और ये भी closing date of submission of online application form पर ही काउंट की जाएगी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होता है उसके थ्रू आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ओबीसी को यहाँ पर तीन साल का, एससी एसटी को पाँच साल का, पीएच, एक्स सर्विसमैन सभी को यहाँ पर आपका रिलैक्सेशन मिल जाएगा अपर एज में। इसके बाद है सिलेक्शन प्रोसीजर। अब सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, तो सिलेक्शन यहाँ पर होगा दो स्टेजेस में, stages first, stage two. Stage first friends यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, मींस सीबीटी है, जिसमें आपके 200 क्वेश्चन होंगे 200 मार्क्स के, मतलब हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का आपका रहेगा। इसमें फ्रेंड्स जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर है उसमें फ्रेंड्स आपका जो एग्जाम ड्यूरेशन है वो 180 मिनट का रहेगा, मतलब तीन घंटे का समय आपको 200 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पर फ्रेंड जो नेगेटिव मार्किंग है वो वन फोर्थ की रहेगी, मतलब 0.25 मार्क्स आपके कट जाएंगे नेगेटिव मतलब गलत आंसर देने पर। इसके बाद मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स आपको दिए गए हैं, जैसे एस सी एस टी को 40% और 50% जनरल ओबीसी को कम से कम लाने होंगे, बाकी जो कट ऑफ जाएगी उसके बेसिस पर आपको सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाएगा।
स्टेज फर्स्ट जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, ये जैसे जूनियर असिस्टेंट, क्योंकि इसकी जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो बारहवीं पास है तो बारहवीं लेवल का आपका पेपर होगा। Senior assistant and junior accountant के लिए ग्रेजुएशन लेवल का आपका पेपर आपको अवेलेबल रहेगा। अब यहाँ पर स्टेज फर्स्ट क्लियर करने के बाद आपको बुलाया जाएगा स्टेज टू के लिए। इसमें फ्रेंड्स कंप्यूटर नॉलेज या स्किल टेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होगा। टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर सेवेंटी फाइव मिनट्स की रहेगी। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा इंग्लिश में, पाँच सौ वर्ड्स के अप्रॉक्स आपका ये रहेगा और आपको फ्रेंड्स पंद्रह मिनट के अंदर आपको यहाँ पर ये लिखना होगा आपके कंप्यूटर पर। तो इससे रिलेटेड जानकारी आपको स्टेज टू के लिए यहाँ दी गई है। Five candidate every vacancy in each category in order of merit prepare on the basis of CBT, मतलब सीबीटी के बेसिस पर आपकी हर एक कैटेगरी से हर एक पोस्ट के लिए पांच कैंडिडेट बुलाए जाएंगे स्टेज टू के लिए। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर computer knowledge, skill test, data entry, word processing, computer operation, ये आपका यहाँ पर इसमें इंक्लूड रहेगा। इसके बाद जो शेड्यूल है वो फ्रेंड्स इसकी जो वेबसाइट है netboard dot edu dot in पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब स्टेज फर्स्ट जो है उसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो सिलेबस है वो क्या रहेगा। तो यहाँ पर देखिए चार सेक्शन में डिवाइड किया गया है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसमें फ्रेंड्स पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के, क्वांट के पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स के। ओवरऑल दो सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स के हैं। मतलब यहाँ पर आपको जो समय मिलेगा वो तीन घंटे का मिलेगा। पेपर आपका इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा और इसके अलावा यहाँ पर आपको नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की रहेगी। और यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं है, डायरेक्ट आपका यहाँ पर स्टेज फर्स्ट है, स्टेज टू है, उसको क्लियर करने के बाद आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो आपकी तैयार कर दी जाएगी। इसके बाद आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, आप इन्हें रीड आउट कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज की डिटेल आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो एग्जामिनेशन फीस है वो जनरल ओबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये प्लस में अट्ठारह परसेंट जीएसटी आपको पे करनी होगी। एससी, एसटी, पीएच या वुमेन कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी की, इनके लिए कोई भी फीस नहीं है। फीस आप ऑनलाइन मोड में जमा करवा सकते हैं। तो ये फीस है जो कि नॉन रिफंडेबल आपकी रहेगी। डेट, टाइम एंड वेन्यू बाद में आपको बताया जाएगा और इसके अलावा कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी वो आपको अपडेट कर दी जाएगी। पंद्रह जुलाई दो हज़ार इक्कीस से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो भी डिटेल्स या इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं ये आप यहाँ पर चेक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस यहाँ पर बता दी है, क्या क्या डिटेल्स आपको चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, आप आराम से डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। और अगर फिर भी कोई क्यूरी है तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारी वेबसाइट है jobrasta डॉट कॉम पर यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी और ऐसे ही जॉब अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.